चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर 16 से आज क्लास स्टार्ट करनी है। कल क्वेश्चन नंबर 15 तक कर लिए थे, ठीक है बेटा। आ, आ, आप माइक ऑफ कर लो, जब जवाब देना हो तो आप जो है दे दीजिएगा, ठीक ना। इसमें लेक्चर रिकॉर्डेबल होते हैं तो साउंड बहुत ज़्यादा आता है। चलिए पहला क्वेश्चन नंबर 16 है, in what of the in what type of memory in what type of memory is the skill of riding bicycle stored. मतलब कि किस प्रकार की स्मृति में एक साइकिल चलाने का कौशल संग्रहित होता है। साइकिल चलाने की जो कौशल है किस प्रकार की मेमोरी में संग्रहित होता है। Procedural memory, iconic memory, epi, epi, episodic memory और you can say declarative memory.
Iconic memory.
Yes, तो आपने पहले ही जवाब दे दिया है। आइकॉनिक मेमोरी मतलब कि प्रतिभा संबंधित स्मृति। देखिए आइकॉनिक मेमोरी नहीं कही जा सकती है, ये कोई प्रतिभा संबंधित स्मृति नहीं है। साइकिल चलाना एक प्रोसेस होती है, क्योंकि साइकिल चलाना एक मैकेनिकल प्रोसेस है और जितने भी काम जो मैकेनिकल प्रोसेस से रिलेटेड हैं वो सब के सब हमें प्रोसीजरल मेमोरी में स्टोर होते हैं, प्रक्रिया प्रक्रियात्मक स्मृति में। तो देखते हैं इसका जवाब सही है या नहीं है, है ना। तो <clears throat> जो प्रोसीजर टाइप के, मतलब कुछ गाड़ी, साइकिल चलाना, गाड़ी चलाना, इस टाइप के मैकेनिक मैकेनिकल टाइप के जो वर्क होते हैं वो प्रोसीजरल मेमोरी में स्टोर होते हैं। तो बिल्कुल सही जवाब है, प्रोसीजरल मेमोरी में ये स्टोर हुआ करते हैं। चलिए नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17। तो इसमें क्वेश्चन नंबर 17 देखते हैं, self improvement is given importance in approaches to personality, in following approaches to personality. आत्म सुधार को व्यक्तित्व के किस प्रकार के दृष्टिकोण में महत्व दी जाती है। मतलब अगर कोई इंसान सेल्फ इम्प्रूवमेंट करता है तो वो आ, कौन सी पर्सनालिटी के कौन से अप्रोच को लेकर के चलता है। ओके, कौन ए, वो कौन सी अप्रोच लेकर के चलता है, given importance in following approaches to personality. वो कॉग्निशन दे रहा है, मतलब वो संज्ञानात्मक है <coughs> या वो साइकोलॉजिक मनोविश्लेषणात्मक है, वो ह्यूमनिस्टिक है या बायोलॉजिकल है। तो देखो भाई आत्म सुधार कभी बायोलॉजिकल तो हो नहीं सकता है, तो एक आंसर तो बिल्कुल पक्का कैंसिल हो गया कि ये तो हो नहीं सकता है। अब बात आती है संज्ञानात्मक। तो आत्म सुधार, सेल्फ इम्प्रूवमेंट, अपने अंदर का इम्प्रूवमेंट कुछ हद तक संज्ञानात्मक आता है। Self improvement is given importance approaches to the personality, but यहाँ पे पर्सनैलिटी की बात कही जा रही है। ओके, सुधार को व्यक्तित्व के एक्सपेक्ट की बात कही जा रही है। ओके, व्यक्तित्व के सुधार की बात की जा रही है, तो व्यक्तित्व के सुधार की जो बात होती है वो एक प्रकार का मानववादी दृष्टिकोण होना चाहिए। मतलब इसका आंसर सी लग रहा है कि ह्यूमनिस्टिक दृष्टिकोण होना चाहिए। सो, आपका आंसर क्या है बच्चों बताइए, क्या लग रहा है आप लोग को?
कॉग्निटिव लग रहा है, साइकोलॉजिक, मनोविश्लेषण, ह्यूमनिस्टिक।
ह्यूमनिस्टिक।
ओके, देखते हैं इसका आंसर ह्यूमनिस्टिक है कि नहीं है कि ये।
ह्यूमनिस्टिक या फिर ये हो सकता है कॉग्निटिव भी हो सकता
यस यस एग्जैक्टली ह्यूमनिस्टिक ही करेक्ट आंसर है, ज़्यादा सही ह्यूमनिस्टिक है क्योंकि यहाँ पर व्यक्तित्व के सुधार की बात कर दी है।
है।
ओके हम्म
यस।
चलिए, what kind of learner is a child who seems to learn best when carrying out a physical activity related to the subject. एक बच्चा किस तरह का विद्यार्थी है जो विषय से संबंधित भौतिक गतिविधि करते हुए सबसे अच्छा सीखता है? ओके, जैसे कोई बच्चा है वो खेल खेल में सीख रहा है, भौतिक गतिविधि करते हुए, लाइक उसको आपको कुछ सिखाना है एक दो तीन चार, तो वो कुछ करते हुए सीख रहा है। तो ये कौन सा एग्जाम्पल है लर्निंग का? What kind of learning है ये, है ना? So what kind of learner is a child. एक च-, बच्चा कैसा लर्नर है, किस तरीके का लर्नर है? श्रव्य लर्नर है तो ये तो गति कर रहा है तो श्रव्य नहीं माना जा सकता है। पठन लेखन अकेला पठन लेखन भी नहीं लग रहा है। दृश्य केवल देख करके नहीं सीख रहा है। गति संवेदी काइनेस्थेटिक, एग्जैक्टली काइनेस्थेटिक लर्नर है बच्चा, क्योंकि कुछ करते हुए सीख रहा है।
लास्ट वाला।
जैसे बच्चा फुटबॉल एक, एक फुटबॉल को ला करके डालता है, उससे जब बोलते हैं जाओ एक डालो तो एक डालता है।
सर जैसे राइडिंग अ बाईसाइकिल भी इसी में आ जाएगा काइनेस्टिक में।
नहीं देखो, अ, अगर बच्चे को साइकिल सिखा रहे हो आप तो उसकी, अ, जो सेन, अ, जो उसकी मसल्स वगैरह हैं जो काम कर रही हैं, समझ गए ना, तो उसकी एक्टिविटी काइनेस्थेटिक है, ठीक है ना।
हम्म। यस। हम्म।
हाँ, तो उसकी एक्टिविटी काइनेस्थेटिक है। बट यहाँ पर यदि आप बात की गई है बुद्धि की, जो ऊपर बात की गई है कि बुद्धि की, तो कौन सी बुद्धि में उसकी, अ, वो मेमोरी में स्टोर होती है।
हम्म।
जैसे आज आपने साइकिल चलाई और कल आपको साइकिल चलाना है, तो ऐसा नहीं कि आज चला करके कल आप भूल गए, कल भी आपको याद रहेगा।
हम्म। हम्म।
तो आपके जो बुद्धि का जो पार्ट है जहाँ पर ये स्टोर होती है, तो बुद्धि के उस पार्ट को बोलते हैं कौन सी मेमोरी? Procedural memory.
Procedural memory.
हाँ
सर एक क्वेश्चन था।
हाँ,
एसिमिलेशन और अकोमोडेशन में डिफरेंस क्या होता है?
okay okay, assimilation and accommodation. देखिए एसिमिलेशन एंड अकोमोडेशन, इसको हिंदी में यदि वर्ड पता है आपको तो मेरे को हिंदी में इसका नाम पता है, बता देता हूँ मैं।
हम्म।
एस एकोमोडेशन एंड एसिमिलेशन, इसमें एक चीज़ ये है कि जैसे किसी, अ, मेरे ख्याल से एकोमोडेशन का मतलब जो नई नॉलेज है उस
समायोजन होता है शायद इसका मतलब।
एकोमोडेशन का मतलब समायोजन और एसिमिलेशन का मतलब,
ये नहीं पता सर।
चलिए ठीक है, तो इसमें से दो चीज़ें हैं, दोनों में देख लीजिएगा आप, एक में एसिमिलेशन एकोमोडेशन है। तो एक मीनिंग तो ये है कि नई नॉलेज को अपने अंदर लेकर के आना, समझ में आया? नई नॉलेज को अपने अंदर लेकर के आना, कि जैसे आपको कोई नई नॉलेज मिली तो उसको आप अपने अंदर लेकर के आते हैं तो वो हो जाता है, अ, एसिमिलेशन।
हम्म।
समझ में आया?
Yes sir.
और एकोमोडेशन का मतलब कि आपके अंदर कोई प्री एग्जिस्टिंग नॉलेज है। जैसे आपको मान लो आपने पता चला कि मैं जो है, मैं पकोड़े बना रही हूँ और वो पकोड़े इस तरीके से बनते हैं, ठीक है ना।
हम्म हम्म
फिर आपकी कोई सहेली आकर के आपको बता जाती है कि देखो एक काम किया करो, पकोड़े जो है वैसा तो तुम बनाती हो मगर इसमें ये चीज़ और डाल दिया करो तो पकोड़े तुम्हारे पहले से बहुत मस्त बनेंगे।
हम्म
तो आपने क्या कर लिया, आपने इस चीज़ का समायोजन कर लिया, तो ये एकोमोडेशन हो गया। समझ में आया?
एकोमोडेट कर लिया उसकी बात को।
हाँ, तो प्री एग्जिस्टिंग नॉलेज को थोड़ा सा मॉडिफाई करना वो कहलाता है एकोमोडेशन, और एकदम नए नॉलेज को लेकर के आना वो एसिमिलेशन होता है।
Yes sir.
चलिए क्वेश्चन नंबर 19 की बात करते हैं। काइनेस्थेटिक बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें मसल्स काम किया करती हैं उनको हम बोलते हैं काइनेस्थेटिक्स। ओके, और स्कीमा के बारे में आपको पता होगा, है ना। <clears throat> schema, Schema मैंने आप, हाँ, स्मॉल चेंस ऑफ मेमोरी, ठीक है ना, स्कीमाज हमने आपको बताए थे।
Yes sir. Small chunk of memory.
और अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19 की बात करते हैं कि learning is defined as the process of bringing relatively permanent changes, permanent changes of the, okay, मतलब एक बुद्धि वो चीज़, अधिगम वो चीज़ है, लर्निंग मतलब अधिगम वो चीज़ है जो एक जीव के किस चीज़ में अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन लाने की प्रक्रिया को परिभाषित किया गया है।
Yes
मतलब लर्निंग में आपके, उम, किस, अ, चीज़ को स्थायी परिवर्तन लाने में, अ, लाया जाता है, लर्निंग में किस कौन से व्यवहार में परिवर्तन लाया जाता है, और वो भी स्थायी है, याद रखिएगा स्थायी है। बिहेवियर में, ओके, बिहेवियर में परिवर्तन आपको लाना है, और या तो थॉट में, विचार में परिवर्तन, और व्यक्तित्व में परिवर्तन, या इंटेलिजेंस में परिवर्तन। तो लर्निंग किससे डिफाइन किया गया है? तो एक बहुत ही फेमस डेफिनेशन है लर्निंग की, ये सीधा सीधा डेफिनेशन पूछ लिया गया। बताइए कि अधिगम, अधिगम को जीव के किस चीज में परिवर्तन को अधिगम कहा गया है? <clears throat>
ये तो एक मोटिवेशन वाला था पर इसमें वो आंसर ही नहीं
व्यवहार आएगा सर।
व्यवहार आएगा, बिल्कुल सही। व्यवहार में परिवर्तन को लर्निंग बोलते हैं।
है।
आंसर व्यवहार होना चाहिए। थॉट में परिवर्तन नहीं है लर्निंग, पर्सनालिटी में परिवर्तन लर्निंग नहीं है, इंटेलिजेंस में परिवर्तन कुछ होता ही नहीं है, ठीक ना। सो व्यवहार में परिवर्तन होना चाहिए, बिल्कुल सही, करेक्ट आंसर है।
यस
व्यवहार में परिवर्तन को हम लर्निंग कहते हैं। चलिए नेक्स्ट अगला बात करते हैं अल्बर्ट बंडूरा की। बंडूरा ने, ठीक ना, यस देखिए यहाँ पर in the fearless peer experiment, fearless peer experiment by Bandura. तो सबसे पहले ये नोट करिए कि पीयर एक्सपेरिमेंट की बात किसने करी थी, बंडूरा ने करी थी, ठीक ना। हम्म, यस।
बंदूरन।
तो <clears throat> fearless peer experiment by Bandura, social learning theory इन लोगों ने दी थी, ठीक ना। सोशल लर्निंग थ्योरी लिख लीजिए, ये जो बंडूरा थे इनकी सोशल लर्निंग थ्योरी थी।
हम्म, तो वो played the role of the model, इसमें मॉडल की रोल किसने निभाया था? सोशल लर्निंग थ्योरी, प्रयोगकर्ता ने, निडर बच्चे ने, मित्रवत कुत्ते ने, ओके, भयभीत बच्चे ने। सोशल लर्निंग थ्योरी में किसने? तो देखो भैया <clears throat> ये तो बात पक, ये तो बात पक्की है कि मित्रवत कुत्ता नहीं था, क्योंकि ये पावलोव का एक्सपेरिमेंट था कुत्ते वाला, तो मित्रवत कुत्ता नहीं था अल्बर्ट बंडूरा वाले केस में।
निडर बच्चे ने।
एग्जामिनर, निडर बच्चा और भयभीत बच्चा, किसकी बात कर रहे हैं? फियरलेस पीयर एक्सपेरिमेंट, मतलब कि हमें बताना है कि फियरलेस पीयर प्रयोग में किसने मॉडल भूमिका निभाई थी। सोचिए जरा बच्चों, क्या होगा इसका आंसर?
निडर बच्चे ने।
पढ़ा है आपने इसके बारे में?
फियरलेस।
पढ़ा है आपने इसके बारे में?
जी सर पढ़ा है बंडू सोशल लर्निंग पे।
ये थोड़ा आ, थोड़ा साउंड हो रहा है, आप थोड़ा प्लीज़ मतलब ऐसी जगह आ जाओ, आपकी बात मैं सुनना चाहता हूँ, तो ऐसी जगह आ जाओ कि थोड़ा सा मुझे सुनाई दो आप क्लियर। हाँ, तो मुझे बताओ आपकी इसके बारे में आपने क्या पढ़ा है, फियरलेस पीयर प्रयोग के बारे में क्या किया था बंडूरा ने, बता सकते हो कुछ?
सर बं, बंडूरा ने सर एक अ, गुड़िया पे या एक बच्चे पे वो प्रयोग किया था जिसमें उन्होंने एक गुड्डा उसको दिया था डॉल और डॉल के आधार पे उन्हें मूवियाँ दिखाई थी दो तीन प्रकार की मूवी।
हम्म हम्म अच्छा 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 हाँ
उसके हिसाब से बच्चे के क्या बिहेवियर है किस तरीके से।
अच्छा, तो वो वो बच्चा वो बच्चा भयभीत भयभीत था, फियरफुल चाइल्ड था वो। यस हेलो,
सर ये तो फियरलेस पीयर एक्सपेरिमेंट के बारे में है, फिर ये भयभीत कैसे हो सकता?
नहीं नहीं, फियरलेस पीयर एक्सपेरिमेंट है, मगर उसमें उन लोगों ने जो बच्चा लिया था वो फियरफुल था, ऐसा कुछ सुनने में आ रहा है कि जो स्टूडेंट वहाँ पर उन लोगों ने लिया हुआ था वो फियरफुल था, ठीक है ना।
अच्छा। अच्छा।
तो चलिए आंसर देखते हैं, इसका सही आंसर क्या है। यस, द फियरलेस चाइल्ड। तो यहाँ पर फी हेलो,
चलो अरे दूध तो।
एक सेकंड में सर।
हाँ, सो यहाँ पर जो चाइल्ड था वो फियरफुल चाइल्ड था। <clears throat> ओके, ओ सॉरी गलत हो गया, फियरलेस चाइल्ड। यहाँ पर जो चाइल्ड है वो भयभीत बच्चा नहीं था, यहाँ पर जो चाइल्ड है दैट इज फियरलेस चाइल्ड, मतलब कि निडर बच्चे की बात हो रही है यहाँ पे, फियरलेस चाइल्ड। हाँ, तो ये यहाँ पर ये है कि ये जो क्वेश्चन है इससे सपोर्ट कर रहा है एक तरीके से आंसर से। सो फियरफुल चाइल्ड नहीं है, यहाँ पर जो बच्चा है वो निडर बच्चे की बात हो रही है। हम्म, ओके, तो इसको नोट कर लीजिए, फियर फियरलेस चाइल्ड। <clears throat> ओके, अगला, Study of meaning of a language, study of meaning of a language. देखिए study of meaning of a language क्या कहलाती है? ओके, लैंग्वेज की साउंड स्टडी होती है, मीनिंग स्टडी होती है, ओके, पैटर्न स्टडी होती है, अलग-अलग स्टडीज़ हुआ करती हैं। तो किसी लैंग्वेज की मीनिंग मतलब अर्थ, अर्थ के अध्ययन को क्या कहा जाता है बताइए?
सिमेंटिक्स।
अर्थ के अध्ययन को क्या कहा, क्या कहा जाता है? वेरी गुड बेटा, बहुत जवाब है आपका, करेक्ट आंसर इसका सिमेंटिक्स ही होता है। ओके, अर्थ के अध्ययन को क्या कहा जाता है?
Yes.
तो अर्थ के अध्ययन को सिमेंटिक्स कहा जाता है, ठीक ना? यस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत काम का क्वेश्चन है और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सात से बारह साल की अवस्था जो होती है उस अवस्था को क्या कहते हैं? सात से बारह साल की अवस्था जो होती है उस अवस्था को क्या कहते हैं? जियान, जियान, जीन पियाजे की तीसरी अवस्था आपको याद होगी।
जी
हाँ जी, पियाजे की जो तीसरी <coughs> अवस्था है इसे आप क्या कहते हैं?
यस लेटर चाइल्डहुड वाली S P C F C concrete operational.
बिल्कुल सही, S P C F. S का मतलब, एस का मतलब पता आपको?
सेंसरी मोटर, फिर वो है,
सेंसरी मोटर, बिल्कुल सही। फिर प्री,
फिर प्री ऑपरेशनल वाली और फिर concrete operational, formal operation.
हाँ हाँ बिल्कुल सही,
Zero to two years होती है सेंसरी मोटर स्टेज, फिर उसके बाद three two to seven, then seven to twelve, then twelve to eighteen.
बहुत अच्छे। three, हाँ, two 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 seven years pre operational, Twelve to twelve to fifteen की twelve to eighteen?
Eighteen eighteen eighteen
Twelve to eighteen कौन सी चलती है?
लास्ट वाली फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज।
हाँ, सेवन से लेके ट्वेल्व है, मैं सेवन से लेके ट्वेल्व की बात कर रहा हूँ। <clears throat> सेवन से लेकर के जो ट्वेल्व चलती है वो कौन सी है?
यस ये कौन कॉन्क्रीट।
हम्म, कंक्रीट ऑपरेशनल। और एफ जो है आपका ट्वेल्व से लेके एटीन तक, <clears throat> ठीक ना, फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज चला करती है।
यस
तो चार यहाँ पर स्टेज दी गई हैं। सेंसरी मोटर स्टेज, तो सेंसरी मोटर स्टेज देखिए सबसे छोटी होती है, जब बच्चा जो होता है पेशी है मोटर, अपने हाथ पैर चलाना सीखता है, तो जीरो से लेकर के टू तक जो होती है सेंसरी मोटर स्टेज होती है। देन उसके बाद आती है प्री ऑपरेशनल स्टेज, <clears throat> पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। उसके बाद आती है कि दो साल से लेकर के छः सात साल तक जो है बच्चा प्री ऑपरेशनल स्टेज में होता है। उसके बाद जो बच्चा है चीज़ों को जैसा देखता है वैसा समझना शुरू कर देता है, उसके पास जो होता है मूर्त नॉलेज आ जाता है चीज़ों का। तो सात से लेकर के बारह साल तक जो होती है वो कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज होती है। और उसके बाद वो फॉर्मल ऑपरेशन स्टेज में आ जाता है बच्चा, जिसमें वो अमूर्त चीज़ों को भी देखने लगता है बारह से लेकर के अठारह साल तक। बिल्कुल सही जवाब आपका बेटा।
सर जो ऑब्जेक्ट परमानेंस होता है, मतलब कोई भी चीज परमानेंट है, ये बच्चा कब सोचता है, अर्ली चाइल्डहुड में कि लेट चाइल्डहुड में, मतलब
हम्म,
प्री ऑपरेशनल में कि कॉन्क्रीट में?
जो ऑब्जेक्ट परमाने ऑब्जेक्ट परमानेंस है वो होती है आपकी फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज में। ऑब्जेक्ट परमानेंस मतलब यहाँ से शुरू हो जाती है आपकी करीब <clears throat> जब बच्चा जो होता है, अर्ली चाइल्डहुड की बात मत करो, जब पास्ट चाइल्डहुड यानी कि आफ्टर चाइल्डहुड, वहाँ से ऑब्जेक्ट परमानेंस आ जाता है, ठीक ना।
हम्म। नहीं, जैसे सर बच्चे नहीं रहते कि ये मेरी डॉल है तो मुझे यही खिलानी है, वो डॉल कहाँ है उसके पीछे पड़ जाते हैं, तो ये तो बच्चे करते बहुत छोटे बच्चे।
देखो एक एक आपको जैसे बच्चा जो एक जीरो से दो साल का बच्चा है, ठीक है ना,
वो तो नहीं करता होगा।
हाँ वो नहीं करता है। इसके बाद में जो एज आती है ना, ऑब्जेक्ट परमीन्स के रूप में हुआ करती है कि जैसे कि मुझे कुर्सी ने चोट मार दी है तो मैं भी कुर्सी को मारूंगा, ये ये होती है ऑब्जेक्ट परमानेंस की उसके अंदर जान नहीं है फिर भी वो समझ रहा है कि ये जो है आ, आपका है ना।
हम्म। यस। हम्म।
तो ये वाला पार्ट ये वाला पार्ट क्या कहा जाता है, अर्ली चाइल्डहुड बोलते हैं इसको, शुरुआत वाले को ना शायद।
Yes sir.
हम्म
प्री ऑपरेशनल में आएगा ये।
ये हाँ, तो सबसे पहले तो नहीं, दो से लेके सात साल, हाँ प्री ऑपरेशनल बिल्कुल सही है ना।
यस सर।
जीरो से लेके दो तो सेंसरी मोटर स्टेज होती है। यस, तो किसका करेक्ट आंसर है, कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, four limbs of the body affected in case of, okay four limbs of the body are affected in case of, जो है इसके इस किसके किस में चार अंग प्रभावित होते हैं। तो एक तरीके से बायोलॉजिकल क्वेश्चन है कि किसके केस में चार अंग प्रभावित होते हैं। तो ये तो देखिए, ट्राई का मतलब तीन, बाई का मतलब दो, क्वाड्री का मतलब चार एंड हेमी हेमी का मतलब कुछ पता नहीं है।
क्वाड्रिप्लेजिया।
सो आंसर इसका क्वाड्रीप्लेगिया होना चाहिए क्योंकि चार अंगों की बात की जा रही है, तो बिल्कुल सही आंसर भी है क्वाड्रीप्लेगिया। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है कि developing one's personality helps in, किसी के व्यक्तित्व विकास में सहायता होती है, है ना। व्यक्तित्व विकास से किस चीज़ में सहायता होती है, आपको बताना है कि व्यक्तित्व विकास में किस चीज़ से सहायता होती है। First, quicken the process of maturation, परिपक्वता की प्रक्रिया को तेज करने में, इंक्रीज द बॉडी स्ट्रेचर, शरीर का कद बढ़ाने में, डीलिंग विथ सोशल सिचुएशन, सामाजिक स्थितियों से निपटने में, जन्मजात विकारों को काबू पाने में, ओवरकम द कंजेंशियल डिसऑर्डर। तो बताइए कि यहाँ पर
सर फर्स्ट वाला,
हम्म, परिपक्वता को विकास में सहायता, किसी के व्यक्तित्व विकास से किस चीज़ में सहायता मिलती है, परिपक्वता की प्रक्रिया तेज करने में।
या फिर ये भी हो सकता है थर्ड वाला।
थर्ड वाला, dealing with the social situation. देखिए ये तो पर इससे तो कोई रोल नहीं है क्योंकि बात पर्सनालिटी के डेवलपमेंट की, डेवलप पर्सनालिटी डेवलपमेंट से बॉडी स्ट्रेचर का कोई मतलब नहीं है।
फर्स्ट।
ओके, जन्मजात विकारों को भी कोई दूर नहीं कर सकता है। बात हेतु ये कि सोशल सिचुएशन, पर्सनालिटी डेवलपमेंट, आप सोशल सिचुएशन को डील कर लेंगे and cookie quicken the process of maturation, यानी परि, परि, परिपक्वता की प्रक्रिया तेज करने में।
तो सही आंसर जो समझ में आ रहा है वो सामाजिक स्थितियों से निपटने की बात हो रही है। पर्सनालिटी डेवलप करने से कहीं ना कहीं आप सोशल इशूज़ में काबू पा लेते हैं, अगर आपकी पर्सनालिटी अच्छी है, डेवलप्ड है। So dealing with the social situation, so correct answer भी यही है, dealing with the social situation. चलिए next, according to the Thorndike, important question, according to the Thorndike theory, theory frequency of stimulus response pairing determine the formation of. According to the Thorndike theory, frequency of stimulus response pairings determine the formation of. Hmm, Thorndike के सिद्धांत के अनुसार उत्तेजना प्रतिक्रिया युग्मों की आवृत्ति निम्न का गठन निर्धारित करती है। ओके, उत्तेजना प्रतिक्रिया युग्मों की आवृत्ति निम्न का प्रतिगठन निर्धारित करती है। फर्स्ट रीइंफोर्समेंट प्रबलन, ओके, हैबिट्स आदत, <clears throat> पनिशमेंट दंड, कंडीशनिंग मतलब अनुबंधन। ओके चलिए, तो थॉर्नडाइक ने किसकी बात कही थी? ओके, थॉर्नडाइक ने ट्रायल एंड एरर थ्योरी दी थी। ओके, एंड यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि उत्तेजना प्रतिक्रिया युग्मों की आवृत्ति मतलब कोई, यस बोलिए बोलिए।
हेलो। सर थॉर्नडाइक ने तो कौन सी दी थी?
थॉर्नडाइक की एरन भी भूल तथा त्रुटि एवं भूल का सिद्धांत जो था ना, त्रुटि एवं सुधार का सिद्धांत, और कई सारे थे।
अच्छा।
हम्म तो यहाँ पर आपको बताना है कि थॉर्नडाइक की थ्योरी के अनुसार फ्रिक्वेंसी ऑफ स्टिमुलस रिस्पॉन्स, मतलब कि यदि कहीं पर आप उत्तेजना और प्रतिक्रिया को बार बार देखते हैं तो वो चीज़ किस में आ जाएगी?
ये
उत्तेजना और प्रतिक्रिया आप जो है बार बार देखते हैं तो वो किस चीज़ का गठन करती है?
रेनफोर्समेंट।
नहीं, रीइंफोर्समेंट नहीं, क्योंकि यहाँ पे बार बार की बात हो रही तो ये आदत बन जाएगी। क्या बन जाएगी?
आदत बन जाती है।
हाँ, तो यहाँ पर जो है ये आदत बन जाती है। थॉर्नडाइक की बात करी जाए तो ये आदत बन जाती है, ठीक ना। तो <clears throat> वो एक तरीके से जैसे कि मान लो वो आदत वाली बात है कि जैसे कि आप जो कंडीशनिंग में कोई चीज़, जैसे आप मान लो कोई घंटी बजाते हो तो आपके घर का जो पपी है वो फटाक से चल के आ जाता है कि मुझे खाना मिलने वाला है, समझ गए ना। तो फिर उसके बाद जितने बार घंटी बजाते हो, चाहे कुछ हो या ना हो, वो दौड़ करके आपके पास में आ जाता है क्योंकि वो उसकी आदत का पार्ट बन चुका है। So it is habit. Next, निम्न में से कौन सा रचनात्मक चिंतन का उदाहरण है? Which of the following is an example of the creative thinking? इसमें से कौन सा रचनात्मक चिंतन का उदाहरण है? Arguing, managing time and active listening and questioning. तो इसमें से कौन सा रचनात्मक चिंतन का उदाहरण है? सोचिए।
क्रिएटिव थिंकिंग की बात की गई है। क्रिएटिव थिंकिंग क्या है? मतलब दिमाग पे जोर डालना है और क्रिएटिवली सोचना है। ओके, क्रिएटिव थिंकिंग देखिए दो तो हो नहीं सकते हैं, समय प्रबंधन क्रिएटिव थिंकिंग नहीं है।
सर।
ओके, एंड, uh, सक्रिय श्रवण एक्टिव लिसनिंग भी क्रिएटिव थिंकिंग नहीं है। अब बात आती है आर्गुइंग की एंड पूछताछ। ओके, आर्गुइंग और क्वेश्चनिंग में सोचिए कि क्या हो सकते हैं। आर्ग्यू करना मतलब तर्क करना एंड क्वेश्चनिंग मतलब पूछना।
सर तर्क करेगा बच्चा।
ओके, रचनात्मक चिंतन, क्रिएटिव थिंकिंग, आर्ग्यू करना या तर्क करना, क्वेश्चनिंग पूछताछ एंड आर्ग्यू। चलिए देखते हैं, दोनों लग रहे हैं कि तर्क करना भी हो सकता है एंड, uh, पूछताछ भी, uh, पूछताछ थोड़ा सा कम लग रहा है एंड आर्ग्यू करना थोड़ा सा ज़्यादा समझ में आ रहा है। सो करेक्ट आंसर इसका है क्वेश्चनिंग यानी कि पूछताछ।
पूछ।
ओके, तो इसको थोड़ा सा याद करना पड़ेगा, है ना। क्रिएटिव थिंकिंग में पूछताछ जो होता है वो क्रिएटिव थिंकिंग में आता है। एक्चुअली जो वर्ड क्रिएटिविटी का मतलब होता है कि किसी चीज़ को बनाना, किसी चीज़ को बनाने से लेकर के होता है क्रिएटिव थिंकिंग। तो जब आप बनाते हैं, आर्ग्यू में यह है कि आपके पास कोई नॉलेज है उसी के बारे में आप झगड़ रहे हो उसी नॉलेज को लेकर के, एंड पूछताछ में आपके पास कोई सिचुएशन नहीं दी गई है, इसलिए क्रिएटिव वाली बात यहाँ पे अप्लाई हो रही है। क्वेश्चन नंबर 27 की बात करते हैं। Language is which of the following type of content. भाषा निम्नलिखित में किस प्रकार की विषय वस्तु है? भाषा जो है श्रवण है, ऑडिटोरी है, रूढ़िवादी है, पेन, पेंडेंटिक है, दृश्य है एंड सिंबॉलिक है। भाषा किस प्रकार की विषय वस्तु है? ओके, तो भाषा जो है श्रवण है, रूढ़िवादी है, दृश्य है, तो ये नहीं है, पेंडेंटिक नहीं है। अब बताना है आपको कि ऑडिटोरी एंड सांकेतिक में कौन सी चीज़ है भाषा। सिंबॉलिक है या ऑडिटोरी है? भाषा हमें क्या बताती है? अब इसका जवाब देने के पहले हमें ये याद रखना पड़ेगा कि भाषा का मतलब ऐसी कोई भी माध्यम जो अपनी बात को एक दूसरे से जगह पे पहुंचाया जा सके। ओके, तो ब्रेल भी एक लिपि है, एक सिस्टम ऑफ लैंग्वेज है जिसमें कि यह कहना चाहिए गूंगों की जो भाषा होती है उसमें उनको हम बाई सिंबॉलिक दिखाते हैं, तो वो भी एक भाषा ही है। तो यहाँ पे मेरे हिसाब से आंसर जो होना चाहिए ऑडिटोरी के अलावा जो है, है ना, वो सिंबॉलिक बनना चाहिए। तो भाषा जो होती है वो एक सांकेतिक होना चाहिए। सो एग्जैक्टली आंसर इज सांकेतिक।
क्वेश्चन नंबर 28 ये कैंसिल हो गया है। Question number 28 cancelled. Which of the following compares, which of the following compares the human cognition, compares the human cognition to the, uh, to the working of a, uh, computer. निम्न में से कौन कंप्यूटर के कागज का कामकाज के लिए मानवीय अनुभूति की तुलना करता है? <clears throat> तंत्रिका प्रक्रम, नेटवर्क मानचित्रण, सूचना प्रक्रम एंड मन मानचित्रण। कौन कंप्यूटर के कामकाज के लिए मानवीय अनुभूति की तुलना करता है? यस, तो जो एक तरीके से मतलब हमारे शरीर के अंदर जो है एक तरीके से मानवीय अनुभूति यदि बात की जाए तो उसमें सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के रूप में कौन काम करता है हमारे शरीर में? जैसे कंप्यूटर काम करता है, उसमें कौन सा पार्ट हमारे शरीर में काम करता है? Network mapping, information processing, mind mapping and neural processing. तो हमारे शरीर में जितने भी सिग्नल ट्रांसफ़र होते हैं वो न्यूरल प्रोसेसिंग के थ्रू होते हैं। सो इसका आंसर मुझे ए लग रहा है कि इसका आंसर न्यूरल प्रोसेसिंग होना चाहिए। Okay, so correct answer will be information processing, सूचना प्रक्रम। क्वेश्चन नंबर 29 भी कैंसल्ड है। What is described as a pattern of enduring characteristics that defines a person and, uh, and produces consistency and individuality? स्थायी विशेषताओं के पैटर्न के रूप में क्या वर्णित है जो एक व्यक्ति को परिभाषित करता है एवं एक व्यक्तित्व प्रदान करता है? तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये है कि स्थायी विशेषता की बात की जा रही है। स्थायी विशेषताओं के पैटर्न के रूप में क्या आपको एग्जिस्ट करता है, है ना। स्थायी विशेषताओं के पैटर्न के रूप में क्या वर्णित है जो एक व्यक्ति को परिभाषित करता है और स्थिरता एवं व्यक्तित्व उत्पादन करता है। ओके, तो ऑप्शंस क्या हैं इसके? ऑप्शंस हैं पर्सनालिटी, अधिगम, बुद्धि, प्रेरणा। What described as a pattern of enduring characteristics that define a person. भैया किसी व्यक्ति को डिफाइन करने में उसके केवल ना लर्निंग का यूज़ है, ना प्रेरणा का यूज़ है, ना कुछ है, उसकी पर्सनैलिटी ही डिफाइन करती है। तो ये क्वेश्चन तो कैंसिल होना ही था जब इतना इजी दे दिया इन लोगों ने। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तर्क संगत चिंतन शब्द, तर्क संगत मतलब कि आप जो है एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग, तर्क संगत, एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग रेफर्स टू। अब ये क्वेश्चन, अ, कहना इसलिए गलत हो गया क्योंकि एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग का हिंदी जो होता है तर्क संगत नहीं होता है, ये होता है अमूर्त चिंतन।
अमूर्त चिंतन।
हाँ, ये अमूर्त चिंतन है और हिंदी में इसको दे दिया है तर्क संगत चिंतन। तो तर्क संगत चिंतन की यदि हम बात करें, बेटा आप माइक ऑफ कर लो। तर्क संगत चिंतन की हम बात करें कि तर्क संगत चिंतन क्या होता है, किस चीज़ पर डिपेंड करता है। तर्क संगत मतलब लॉजिकली आपके पास कुछ है, तो तर्क संगत चिंतन किससे संबंधित है? पर्सनैलिटी से नो, मनोवृत्ति से तर्क संगत की बात नहीं आती है, एटीट्यूड आपका तर्क संगत नहीं है, एंड बुद्धि एंड प्रेरणा। सो करेक्ट आंसर, अगर आपके अंदर बुद्धि है, इंटेलिजेंट आप बात कर रहे हो, थोड़े से आप इंटेलिजेंट हो तो आप ये कह रहे हो कि तर्कसंगत होना चाहिए, तो इसका आंसर जो है बुद्धि होना चाहिए। ओके, करेक्ट आंसर, तो इसका आंसर है बुद्धि। तो तर्कसंगत चिंतन यहाँ इसका आंसर रहा, इंग्लिश में एक अलग है, अलग है तो इसलिए इसको पेपर को अलग कर दिए। तो ये थे आज के हमारे 15 क्वेश्चन। इस तरीके से अपना पेपर नंबर 4 जो है, पेपर नंबर 4 टोटली तरीके से यहाँ पे फिनिश हो चुका है। चलिए, थैंक यू बच्चों, bye bye,
Thank you sir.
thank you.